खांसी यानी कि कफ, इसको कैसे ठीक करें? वैसे तो यह एक साधारण बीमारी है, लेकिन खांसी ज़्यादा दिन तक रहे तो गंभीर रूप भी ले लेता है। यदि आपको बार बार खांसी हो जाता है या बहुत दिनों से खांसी आपको हो रहा है तो आप इस वीडियो को जरूर देखिएगा। और हाँ, एक चीज़ और, आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। हमारे शरीर में कभी-कभी नॉर्मली खांसी होता है जो कि नॉर्मल दवा से ठीक हो जाता है, लेकिन दोस्तों खांसी बार-बार आने का कुछ और भी कारण हो सकता है। तो आइए आज की इस वीडियो में सबसे पहले हम समझते हैं खांसी आने का वजह, यानी कि खांसी आने वाली बीमारी हमारे शरीर में क्यों होता है। आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा। यदि आपको बार-बार खांसी आ रही है तो आप इस वीडियो में समझ जाएंगे कि खांसी क्यों आ रही है, तो आप आते हुए खांसी को रोक सकते हैं और आप खांसी से जो बीमारी है हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। अब शुरुआत करते हैं और सबसे पहले समझते हैं खांसी होना शुरू कैसे होता है। आपको मैं थोड़ा सा स्टार्टिंग में ही बताया था कि खांसी आने का कई कारण हो सकता है, जैसे साइनस, पॉल्यूशन, एलर्जी या बैक्टीरियल इन्फेक्शन, या इसके अलावा ये किसी बड़ी बीमारी को भी हमारे बॉडी में क्रिएट कर सकती है। तो इसको समझने के लिए सबसे पहले हमको ये समझना होगा कि खांसी कितने प्रकार के होते हैं। तो आइए हम समझते हैं खांसी कितने प्रकार के होते हैं। तो पहला है dry cough, यानी कि सूखी खांसी। देखिए, ये खांसी जब भी होता है तो छाती में से आवाज आती है और खांसते हुए व्यक्ति को फील भी होता है कि चेस्ट में या गले में दर्द हो रहा है। और सूखी खांसी का पहचान है कि सूखी खांसी में गाढ़ा बलगम नहीं निकलता है और ये खांसी आपको बहुत दिन तक रहे तो आपको चेस्ट में बहुत ज़्यादा पेन होने लगता है, खांसते खांसते आपका पेट भी दर्द करने लगता है, इसको बोलते हैं dry cough. अब आता है पॉइंट नंबर दो पर एक्यूट कफ। यह खांसी अधिकतर दो तीन हफ्तों तक रह जाता है और फिर अपने आप ठीक हो जाता है। अब आता है पॉइंट नंबर थ्री पर सबक्यूट कफ। ये खांसी थोड़ा सा क्रिटिकल होता है। जिस व्यक्ति को ये वाला खांसी होता है सबक्यूट कफ, ये लगभग तीन हफ्ते से लेकर के आठ हफ्ते तक नहीं जाता है, मतलब इतने दिन तक आपके बॉडी में रहेगा। तो आपको भाई ये समझना चाहिए, जब आपके बॉडी में आ, पाँच हफ्ते, सात हफ्ते, आठ हफ्ते तक कोई खांसी रह रहा है तो आपके बॉडी पर बहुत ज़्यादा इसका प्रभाव पड़ेगा। अब आता है हमारा पॉइंट नंबर चार, क्रोनिक कफ। ये खांसी जल्दी किसी को नहीं होती है, यदि हो भी जाती है तो ज़्यादा चांस रहता है कि शरीर के अंदर कोई न कोई बीमारी हो सकती है, तभी ये वाला खांसी ज़्यादातर होती है। अब आता है हमारा point number five, productive cough. इसको हम लोग बोलते हैं बलगम वाला खांसी। जब भी आप खांसेंगे तो आपके नाक से और मुंह से कुछ बलगम बाहर निकलते हैं, इसको बोलते हैं प्रोडक्टिव कफ। और ये खांसी बहुत ज़्यादा क्रिटिकल नहीं होता है, ये खांसी ज़्यादातर आपके जो मौसम जब चेंज होता है तब होने का चांसेस ज़्यादा रहता है। जैसे कि लाइक आप समझ लीजिए, ठंडी से जब गर्मी का मौसम चेंज होता है उसके बीच में खांसी होता है, या गर्मी से जब आप ठंडी का मौसम चेंज होता है तब ये खांसी ज़्यादातर होता है। लेकिन ज़्यादातर खांसी लोगों में यही देखने को मिलता है कि जब भी मौसम चेंज होता है तो लोग खांसते खांसते उनके नाक से या छींक टाइप का जो भी बलगम निकलता है या मुंह से भी खखार आता है, इसको ही बोलते हैं बलगम वाली खांसी। अब जो हम लास्ट वाली खांसी के नाम बताने वाले हैं ना, ये थोड़ा सा खतरनाक होता है, तो इसको आप ध्यान से समझिएगा, कहीं ये हो ना जाए आप लोगों को, भगवान न करें कि ये खांसी किसी को हो। इसका नाम है काली खांसी, इसको इंग्लिश में बोलते हैं वीपिंग कफ। इस खांसी में बहुत ही तेज आवाज़ आती है, जैसे कि खरखराहट का या खांसने का बहुत काफ़ी तेज में आवाज़ आती है। और इस खांसी में इतना तेज़ लोग खांसते हैं और इतना एक लगातार लंबे समय तक खांसते हैं कि आदमी खांसते खांसते बेहोश भी हो जाता है, या तो कभी-कभी उल्टी होना शुरू हो जाता है, यानी कि वोमिटिंग भी हो होना शुरू हो जाता है खांसते खांसते। अब हम थोड़ा सा खांसी के नॉर्मल लक्षण के बारे में भी समझ लेते हैं कि मान लीजिए आपको ये लक्षण दिख रहा है तो आपको खांसी आने की संभावना हो सकती है कि आपको खांसी आ सकता है, तो उसको आप पहले अगर दवा ले लेंगे तो ये खांसी आपको नहीं आएगी। तो आइए कुछ इसके लक्षण को भी समझ लेते हैं। जो इसमें से लक्षण कुछ नॉर्मली है आप लोगों को पता होगा और कुछ लक्षण आप लोगों को नहीं पता होगा। तो देखिए पहला लक्षण है कि गले में खराश। ये भाई जो भी खांसी होने वाला होता है तो गले में थोड़ा सा खराश हो जाता है, हल्का हल्का बुखार आ जाता है, ठीक है, ठंड लगता है, थोड़ा सा खांसी मतलब ऐसे खखारा निकलता है मुंह से, सांस लेने में थोड़ा सा सूजन हो जाता है नली में, तो उसकी वजह से तो आपको सांस लेने में दिक्कत होता है, तो इसकी वजह से थोड़ा सा आपके गले में भी दर्द होता है। तो ये सब चांस आपको दिखे ना तो आप समझ जाइए कि आपको खांसी हो सकती है, तो आप थोड़ा सा इसके लिए दवा ले सकते हैं। लेकिन सबसे बेहतर रहेगा दवा की जगह आप इसमें गर्म पानी लें। गर्म पानी इसमें बहुत ही ज़्यादा असरदार होता है। जो भी आपके खांसी में बैक्टीरिया होता है, इन्फेक्शन होता है, उसको काफ़ी हद तक गर्म पानी ठीक करता है। इसके साथ साथ क्या होता है कि छाती में भी आपको दर्द होता है, नाक का बहना होता है, सिर दर्द करने लगता है, साइनस इन्फेक्शन भी हो जाता है। तो इस सब सिचुएशन में ना आप दवा ऐसे अगर आपको बहुत ज़्यादा आपको लगे तो आप जा करके डॉक्टर से भी संपर्क कर सकते हैं, दवा ले सकते हैं। लेकिन आप इसमें गर्म पानी पियेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा बेहतर रिजल्ट देखने को मिलेगा। अब थोड़ा सा हम खांसी के कुछ गंभीर लक्षण बताने जा रहा हूँ जो आपको जानना बहुत ही बेहद ज़रूरी है। यदि आपको ये वाला लक्षण दिखे ना तो आपको भाई सीधे अपने डॉक्टर से, जो भी आपके आसपास नज़दीकी के डॉक्टर हैं, उनसे संपर्क करना चाहिए। क्योंकि इस खांसी में ना भाई जब ये खांसी आपको दिखे तो आप समझ जाइए कि आपको कैंसर भी हो सकता है, क्योंकि ये बहुत ही खतरनाक खांसी होता है और कैंसर की वजह से ही ऐसा खांसी ज़्यादातर होता है। और इस खांसी में मुंह से ब्लड भी आ जाता है। लेकिन इस खांसी में आपका फेफड़े में भी इन्फेक्शन हो जाता है। और इस खांसी में ज़्यादातर देखा गया है कि लोग तभी खांसते हैं जब उसके अंदर कुछ कुछ बीमारी होती है, जैसे कि फेफड़े में कैंसर हो गया हो, तभी आपको ये वाला खांसी आने का चांस रहता है। और जब ये आपके फेफड़े में कैंसर हो जाएगा तो आपके जब भी खांसेंगे तो मुंह से कुछ ना कुछ ब्लड आएगा। अब मान लीजिए कि आपको खांसी आ रही है बहुत ज़्यादा तेज़ और आपके खाने पीने में भी दिक्कत हो रहा है, आपको कुछ दिन से हो रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको लंबे समय से ऐसा हो रहा है और खांसी है तो आपको डॉक्टर से दिखाना चाहिए। इसमें क्या होता है कि बलगम के साथ खून भी आता है। जब भी आप खांसेंगे तो जो बलगम निकलता है मुंह से, नाक से, उसके साथ में कुछ न कुछ ब्लड भी आते हैं। तो आपको भाई इसमें बहुत भाई सतर्क रहना होता है। इसमें और क्या होता है कि वजन घटने लगता है, ज़्यादा आपको थकान फील होता है। आप थोड़ा बहुत जैसे काम करेंगे तो आपको लगेगा कि यार मैंने कितना ज़्यादा काम कर दिया हूँ, आपको बहुत ज़्यादा थकान महसूस होता है, सुस्ती जैसा आपको पूरा बॉडी में लगेगा। तो ये कहीं ना कहीं आपको फेफड़े का कैंसर भी हो सकता है। अब हम थोड़ा सा ये भी बात कर लेते हैं कि khansi ka ilaj यानी कि cough ट्रीटमेंट। वैसे तो नॉर्मल खांसी के लिए किसी तरह का कोई इलाज कराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ज़्यादातर देखा गया है कि थोड़े ही दिनों में ऐसी खांसी अपने आप ठीक हो जाती है। लेकिन अगर ठीक नहीं होता है तो अपने नज़दीकी के डॉक्टर से मिलना चाहिए, क्योंकि जब भी आप डॉक्टर से मिलेंगे तो डॉक्टर एंटीबैक्टीरियल या एंटीवायरल इन्फेक्शन वाली जो दवाएं होती हैं वो आपको देते हैं, आपको सलाह देते हैं कि आपको ये खाना है, ये नहीं खाना है। तो इसमें आपको बेहतर आएगा कि आपको गंभीर बीमारी में है, आप जैसे कि गंभीर आपको खांसी हो रही है तो आपको डॉक्टर से मिलना चाहिए। तो फाइनली मतलब कुल मिलाकर मेरे कहने का मतलब ये है कि आपको बहुत ज़्यादा गंभीर खांसी हो रही है भाई, सिर्फ पानी पीने से और नॉर्मली दवा खाने से आपको ठीक नहीं होगा, आपको अपने नज़दीकी के डॉक्टर से मिलना चाहिए, अवश्य मिलना चाहिए। सो फ्रेंड, मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आप सभी लोगों को पसंद आई होगी। तो फाइनली आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट में अपना फीडबैक जरूर दीजिएगा। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं आप लोगों से अब नेक्स्ट वीडियो में।